भारतीय संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एक महान राजनेता तो थे ही, साथ ही वह एक महान विचारक और विश्वविख्यात लेखक भी थे। डॉक्टर अंबेडकर का अधिकांश साहित्य अंग्रेज़ी भाषा में है। उनके साहित्य को विद्वानों द्वारा देश की कई भाषाओं में अनुवादित किया गया है। मगर देश के तथाकथित बुद्धिजीवियों ने डॉक्टर अंबेडकर द्वारा लिखित अनेक पुस्तकों को एक सोची समझी रणनीति के कारण उनके अनुयायियों से दूर रखा। बाबा साहब ने 1941 में थॉट्स ऑन पाकिस्तान और 1945 में पाकिस्तान और पार्टीशन ऑफ़ इंडिया पुस्तकें लिखी थीं। ये दोनों किताबें मुस्लिम कट्टरपंथियों को आईना दिखाने वाली हैं। आज़ादी से पहले ही मुस्लिम कट्टरवाद भारत में पैर पसार रहा था। इस्लाम की विचारधारा और कट्टरपंथियों के दृष्टिकोण को बाबा साहब ने बहुत गहराई के साथ अध्ययन किया था। देश की वर्तमान परिस्थितियों में कट्टरवाद जिस तरह से सिर उठा रहा है, उसके बारे में बाबा साहब के दृष्टिकोण को केंद्र में रखते हुए डॉक्टर अंबेडकर की दृष्टि में मुस्लिम कट्टरवाद नाम से एक महत्वपूर्ण पुस्तक है। इस किताब में कुल आठ अध्याय शामिल हैं, जिनमें हिंदुओं का भ्रम और मुस्लिम रणनीति, मुस्लिम लीग की मांग, वैमनस्यपूर्ण रक्त रंजित इतिहास, वैचारिक प्रेरणाएँ, हिंदू मुस्लिम एकता के निष्फल प्रयास, सांप्रदायिक राजनीति के आयाम, जनसंख्या का आदान प्रदान और यदि पाकिस्तान न बनता जैसे अध्याय इस किताब का हिस्सा है। बाबा साहब लिखते हैं कि मुसलमान की दृष्टि में हिंदू काफिर है और काफिर सम्मान योग्य नहीं होता। बाबा साहब एक घटना का उल्लेख करते हुए लिखते हैं कि खिलाफत आंदोलन के वक्त उर्दू अखबार इंसाफ में एक लेख छपा था। उस लेख में कहा गया है कि मुसलमान अपने भाषण में स्वामी और महात्मा जैसे गैर इस्लामी शब्दों का इस्तेमाल न करे, क्योंकि इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। बाबा साहब लिखते हैं 1909 में आगा खां के नेतृत्व में मुसलमान शिमला में जब लॉर्ड मिंटो से मिले तो उन्होंने कहा, सभी विधायी संस्थाओं में मुस्लिमों के लिए अलग निर्वाचन मंडल बनाया जाए। बाबा साहब ने खिलाफत आंदोलन का उल्लेख करते हुए लिखा है, मुसलमान गांधी जी के अहिंसा के सिद्धांत को भी नहीं मानते थे। वह तुर्की की सहायता के लिए हिंसा की वकालत कर रहे थे। इतना ही नहीं, उन्होंने अफ़गानिस्तान के अमीर से भारत पर आक्रमण करने की योजना बनाने को कहा था। बाबा साहब लिखते हैं, भारत के धर्मार्ध मुसलमानों ने मजहबी लेख लिखने वाले और शुद्धि आंदोलन से जुड़े लोगों की हत्याएँ तक कर डाली, जिनकी गांधी जी ने कभी निंदा नहीं की। बाबा साहब लिखते हैं, आखिरकार गांधी जी के हिंदू मुस्लिम एकता के प्रयासों का क्या फल निकला? वे लिखते हैं, हिंसा और हत्याओं के बीच अगर हिंदू मुस्लिम एकता की बात की जाए तो ये बहुत कष्टदायी और हृदय विदारक होगा। डॉक्टर अंबेडकर हिंदुओं और मुसलमानों के बीच गहरी वैमनस्यता से बहुत चिंतित रहते थे। लोकतंत्र पर मुसलमानों की दृष्टि को स्पष्ट करते हुए बाबा साहब लिखते हैं, मुसलमानों की मुख्य चिंता लोकतंत्र नहीं है। उनकी मुख्य चिंता यह है कि बहुमत के शासन वाला लोकतंत्र हिंदुओं के विरुद्ध मुसलमानों के संघर्ष पर क्या प्रभाव डालेगा। एक स्थान पर बाबा साहब लिखते हैं, मैं भारत का मुस्लिम और गैर मुस्लिम ऐसे दो भागों में बंटवारा पसंद करूँगा क्योंकि इससे ही दोनों की सुरक्षा निश्चित होगी। भारत के विभाजन के प्रस्ताव पर डॉक्टर अंबेडकर के मन में कई बड़े प्रश्न थे, जिन्हें उन्होंने अपनी पुस्तकों में विस्तार से परिभाषित किया है। वह लिखते हैं, सांप्रदायिक मुसलमान जो मुस्लिम लीग अंग है और राष्ट्रवादी मुसलमानों के बीच उन्हें कोई अंतर नहीं मिलता, क्योंकि राष्ट्रवादी मुसलमान कहे जाने वाले डॉक्टर अंसारी ने मुसलमानों के लिए अलग से निर्वाचन मंडल का विरोध करने से इनकार कर दिया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मानवीय मूल्यों की गहरी समझ थी। वह उन्मादी कट्टरवाद को राष्ट्रवाद, पंथ निरपेक्षता और लोकतंत्र के लिए खतरा मानते थे। वह आजीवन भारत की सांस्कृतिक और भौगोलिक एकता के बारे में सचेत रहे। डॉक्टर अंबेडकर की दृष्टि में मुस्लिम कट्टरवाद नामक इस पुस्तक के अध्ययन से मुस्लिम कट्टरवाद पर बाबा साहब के दृष्टिकोण और विचारधारा का पता चलता है। सुरुचि प्रकाशन द्वारा प्रकाशित इस पुस्तक का मूल्य मात्र पैंसठ रुपए है।